यूट्यूब पर आपको सबसे पहले ये ट्रिक मिलेगी, इसको आप ज़रूर यूज करना चाहेंगे कि आप लहसुन और मोर्टिन का यूज किस प्रकार आपको करना है और किस लिए करना है। आप लोगों को बहुत ज़्यादा पसंद आने वाली है ये वीडियो, तो फुल वीडियो को ज़रूर वॉच कीजिएगा। अगर आप लोग नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, वीडियो को फुल देखिएगा। वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो को लाइक सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा। तो चलिए फ्रेंड हम शुरू करते हैं। सबसे पहले फ्रेंड आपको क्या करना है, एक मोर्टिन इस तरीके से ले लेना है। उसके बाद में आपको लहसुन ले लेना है। लहसुन की कलियां आपको दो तीन कलियां आपको इस तरह से ले लेनी है। लेने के बाद में इसको अच्छे से हमको फोड़ देना। सबसे पहले इस तरह से लेना है और इस तरह से जो इसके छिलके होते हैं इस तरह से निकाल देना है और उसको अच्छे से फोड़ देना है। मैंने इसमें तीन कली ली है, तीन नहीं चार कली ली है, तो आप तीन या चार कली ले लीजिएगा। उसको इस तरह से अच्छे से फोड़ देना है। उसके बाद में आपको क्या करना है फ्रेंड, जो इसके छिलके होते हैं उसको हमको निकाल देना। ये देख सकते हैं फ्रेंड, इस तरह से आपको निकाल लेना है और ये आप बहुत ही अच्छे तरीक़ों से कर सकती हैं। और आप मैं आपको जो बताने जा रही हूँ वो बहुत ज़्यादा मार्केट में महंगी आती हैं और वो तुरंत ही ख़राब हो जाती हैं और उसको आप यूज करते हैं एक दो हफ्ते में वो ख़त्म हो जाता है। अगर आप इसको घर पर बनाएंगी तो आपको एक भी पैसे भी नहीं लगना है और ना ही आपको बार बार ये मार्केट से लाना पड़ेगा। तो फ्रेंड इस तरह से करने के बाद जितने भी लहसुन के छिलके हैं उसको अलग कर देना है और जो लहसुन मैंने फोड़ कर रखा था उसको अलग कर देना है। देखिए फ्रेंड इस तरह से आपको कर लेना। उसके बाद में क्या करना है फ्रेंड, एक दो कली आपको मतलब छः कली आराम से इसका छील लेना है। ये देखिए फ्रेंड इस तरह से आपको छः कली इसका छील लेना। इसके जो छिलके होते हैं उस बिल्कुल भी मत फेंकिएगा। उसका यूज कैसे करना है मैं आपको ज़रूर बताऊंगी। तो फ्रेंड इस तरह से आपको छील लेना है। उसके बाद में आपको जो छिलका आपने रखा है उसको एक प्लेट में रख दीजिएगा। अब आपको क्या करना है फ्रेंड, आपको लेना है प्याज जो होता है वो उसका जो छिलका होता है उसको भी इस तरह से हमको सारे छिलके इस तरह से निकाल लेना। बस छिलका ही लेना है, प्याज का यूज बिल्कुल भी इसमें नहीं करना है, क्योंकि जो लहसुन और प्याज की झार होती है बहुत ज़्यादा तेज़ होती है, इसीलिए आपका इसको छिलका का ही यूज करना, क्योंकि इसके अगर हम छीलते हैं तो हमारे आंखों में पानी आ जाता है। इसी तरह से ये बहुत ज़्यादा कारगर होता है, इसको हम ऐसे ही फेंक देते हैं। तो फ्रेंड इस दोनों को इस प्लेट में इस तरह से अच्छे से आपको रख लेना। अब आपको क्या करना है फ्रेंड, इस तरह से आपको एक मोर्टिन ले लेनी है, छोटी हो या बड़ी हो आप कोई भी ले सकती हैं। आप उसमें पूरा यूज नहीं करना है। आप एक ले लीजिए खुन्नी, उसमें छोटा छोटा इस तरह से कर कर आप इसको डाल दीजिए। देखिए फ्रेंड इस तरह से आपको इसको डाल देना है, पूरा नहीं डालना है, एक ही भाग आपका इसमें डालना है। ये देखिए फ्रेंड इस तरह से आपको डालना है। और फ्रेंड एक बात का इसमें ध्यान रखिएगा कि आपको जो चीज़ बना रही है उसमें बहुत ज़्यादा जहरीलापन होता है, तो इसको अच्छे से आप दो तीन बार धुल कर ही रखिएगा, क्योंकि खाने पीने का यूज इसमें बहुत ज़्यादा करते हैं तो आप इसको अच्छे से धुलकर तभी करिएगा। ये देखिए फ्रेंड, अब इसको इस तरह से कूट देना है। कूटने के बाद में आपको क्या करना है फ्रेंड, उससे पहले मैं आपको फिर से बता रही हूँ, जितने भी सामान का यूज आप कर रहे हैं उतना सामान आप उसको अच्छे से धुल लीजिएगा एक दो बार, उसके बाद में ही इसका यूज कीजिएगा। उसके बाद में एक बर्तन लेना है और उसमें आधा गिलास पानी आपको डाल देना। ध्यान से देखिएगा, आधा गिलास पानी आपको डाल देना। उसके बाद में इसको गैस पर रख देना है और जो आपने लहसुन और प्याज का छिलका निकाल कर रखा था उसमें इस तरह से डाल देना। ये देखिए फ्रेंड, इस तरह से आपको डाल देना है। अब इसमें जो आपने पाँच छः कली छील कर रखा था उस तरह इस तरह से चम्मच से काट कर आपको इसमें डाल देना है। ये देखिए फ्रेंड, इस तरह से आपको काट कर इसमें डाल देना है और इसको अच्छे से बॉईल होने देना है। किसी भी चीज़ से आपको इसको चलाते रहना है और इसको अच्छे से बॉईल होने देना। उसके बाद में जो आपने इसको कूट कर रखा था उसी में आप इसको डाल दीजिएगा। जितने भी बर्तन आप यूज कर रहे हैं उसको अच्छे से धुलने के बाद ही आप दोबारा इसको यूज कीजिएगा। इस बात का आप लोग एकदम से ध्यान रखिएगा। ये देखिए फ्रेंड, इस तरह से आपको इसको बॉईल करना है। कम से कम इसको आठ या दस मिनट तक अच्छे से बॉईल कर लेना है। धीरे धीरे आप लोग देखेंगे कि इसका कलर एकदम से चेंज हो जाएगा।
ये देख
सकते हैं आप, ये चुरने लगा है और इसका जो कलर है वो एकदम से चेंज हो गया है। तो अब इस स्टेप पर आप क्या कीजिए, इसको कोई भी चम्मच या किसी भी चीज़ से अच्छे से चला दीजिए। देखिए फ्रेंड, इस तरह से आपको इसको मिला देना है और इसको थोड़ी ही देर तक इस तरह से बॉईल कर लेना है। ये देखिए फ्रेंड, इस तरह से आपको बॉईल करना है और दस मिनट तक इसको लगातार इस तरह से बॉईल करना है, क्योंकि इसमें जो भी सामग्री पड़ी है उसका पानी इसमें एकदम से घुल जाए तभी भी आपको गैस बंद करना है। तो देखिए फ्रेंड, अब ये हो चुका है, मैंने गैस को बंद कर दिया है। अब हम एक कटोरी लेंगे, कोई भी कटोरी आप ले सकती हैं, लेकिन आपका एक बात का ध्यान रखिएगा कि जो भी बर्तन आप यूज करती हैं उसको अच्छे से धुल लीजिए। मैं बार बार कह रही हूँ इसीलिए कि आप लोगों को याद रहे। उसके बाद फ्रेंड इसमें एक छन्नी लीजिएगा, छन्नी को इस तरह से उसी बर्तन पर आप रख दीजिएगा और जो आपने बना कर रखे उसको अच्छे से मिलाकर इस तरह से इसमें छान लीजिएगा। ये देखिए फ्रेंड, जिस तरह से मैं आपको दिखा रही हूँ बिल्कुल उस तरह से आपको इसको छान लेना है। ये देखिए इसका कलर एकदम से चेंज हो गया है। अब इसको अच्छे से हमको ठंडा कर लेना है। थोड़ी देर के लिए आपको इस, इसको ऐसे ही रख देना है। अगर आप इसको बिना वीडियो बनाए बनाएंगे तो बहुत ही ज़्यादा आराम से इसको बना सकते हैं। जब भी आप छिलका उलका छीले तो इस तरह से आप कर कर इसको रख दीजिएगा। आपका एक बार आप इसको बना रख रख दीजिएगा और आपको इसको दो तीन हफ्ते आराम से आपका चल जाएंगे। ये देखिए फ्रेंड, इस तरह से आपको कर लेना है। उसके बाद में आपको क्या करना है फ्रेंड, उससे पहले मेरी वीडियो आप लोग कहाँ से देख रहे हैं, देश के किस कोने से देख रहे हैं, कमेंट में ज़रूर बताइएगा कि मेरी ये हैज आपको, ये ट्रिक आपको पसंद आ रही है या नहीं आ रही है, और आप लोग एक प्यारा सा कमेंट ज़रूर कर दीजिएगा।
ये देख सकते हैं फ्रेंड, अब ये थोड़ा थोड़ा ठंडा होने लगा है, लेकिन इसको इस टाइम पर बिल्कुल भी यूज नहीं करेंगे। जब ये अच्छे से ठंडा हो जाएगा तभी हम इसको यूज करेंगे। तो फ्रेंड थोड़ी देर के लिए आप इसको और रख दीजिए, अपना दूसरा काम कीजिए। उसके बाद में जब ये अच्छे से ठंडा हो जाए तो आप जो ये मोर्टिन की जो ये मशीन होती है इसको अच्छे से आप खोल लीजिएगा। ये देखिए फ्रेंड, इस अगर आपको खोलना ना आता हो तो इसको जो प्लास्टिक हो इस तरह से हमको खोल लेना है, वो कैमरे में कैच नहीं हुआ है। तो फ्रेंड आपको ये बहुत ही आसान तरीका है इसको खोलने का। इस तरह से आपको खोल लेना है और इसमें इस तरह से डाल देना है। ये देखिए फ्रेंड, जिस तरह से मैं आपको बता रही हूँ वैसे ही आपको डाल देना है। ये बहुत ही अच्छा तरीका, क्योंकि हम इसको लेते हैं और हफ्तों में ये जो तुरंत ही ख़त्म हो जाता है और हम फिर दूसरा लेना पड़ता है। अगर आप इस तरह से बना कर रख लेंगे तो आप इसको अच्छे से यूज कर पाएंगे बिना एक भी पैसे लगे। आपने इसको घर पर ही बनाया है बिना कोई भी पैसे और कोई मेहनत के। तो इस तरह से मशीन को आपको सेट कर देना है। ये देखिए फ्रेंड, इस तरह से आपको मशीन को सेट करना है। मैं भी पहली बार कर रही हूँ, लेकिन मैंने हो चुका है तो आप लोग भी कर लेंगे। इस तरह से मशीन को सेट करने के बाद में इस तरह से आप उसमें जैसे लगा था वैसे आराम से इसको सेट कर देना है। इसको इस तरह से करना है और इसको आराम से इस तरह से बंद करना है। ये देखिए फ्रेंड, जिस तरह से मैं आपको वीडियो में दिखा रही हूँ बिल्कुल वैसे ही आप कीजिएगा, कोई भी दिक्कत आपको नहीं होगी। तो चलिए फ्रेंड, अब मैं आपको दिखा रही हूँ कि इसका यूज किस तरह से करना है। अगर आपके घर में बहुत सारे मच्छर लग रहे हों तो अपने कमरे में इस तरह से इसको लगा दीजिए और इसको ऑन कर दीजिए, कमरा बंद कर दीजिए। आप देखेंगे कि वह वैसे काम कर रहा था पहले, वैसे ही आपका ये काम करेगा। बहुत ही अच्छी रेमेडी है फ्रेंड, इसको आप गर्मी में ज़रूर बनाइएगा और अच्छा लगे तो वीडियो को कमेंट ज़रूर कर दीजिएगा कि आपको ये हैज बहुत ज़्यादा पसंद आई हो। वीडियो को लाइक कीजिएगा, सब्सक्राइब कीजिएगा और नेक्स्ट वीडियो ज़रूर देखिएगा। Thank you video को देखने के लिए।